बिजली कनेक्शन दो तरीके से होता है, एक तो ऑनलाइन, एक तो ऑफलाइन। तो आज हम आपको ऑनलाइन करके बताने वाले हैं। ऑफलाइन आप जाएंगे पावर हाउस पे तो वहाँ पर आपको ज़्यादा रुपए की डिमांड कर सकते हैं और ऑनलाइन आप कम से कम आपको एक हज़ार रुपये की बचत हो जाएगी। तो बिजली कनेक्शन कैसे करते हैं, क्या क्या ज़रूरी डॉक्यूमेंट लगने हैं, इस वीडियो में हमने पूरी जानकारी आपको दी है। तो वीडियो पूरी देखें और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारी वीडियो में आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को ज़रूर मिलता है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आगे वीडियो शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है, उस पर लिखना है झटपट और सर्च कर देंगे। जो पहली वेबसाइट आएगी उसे हम ओपन करेंगे और यहाँ पे ये प्रचार जो आ रहा है इसे क्लोज कर देंगे। यहाँ पर आपको एक आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन करना है, लेकिन आईडी पासवर्ड कैसे मिलेगी, इधर साइड में आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको कुछ दिशा निर्देश दिए रहते हैं, इनको आप पढ़ लेंगे तो आसानी रहेगी फार्म करने में। आगे हम पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ ऊपर आपको अपना नाम डालना है, जिसके नाम से भी कनेक्शन लेना है, घर के मुखिया का नाम, और उसके नीचे आपको उसकी जन्मतिथि जो आधार कार्ड पे दी रहती है। नीचे जन्मतिथि डालने के बाद तीन नंबर पे आपको एक ईमेल आईडी डालना है, ये ज़रूरी नहीं है, अगर हो तो डाल सकते हैं। नीचे आपको एक मोबाइल नंबर डालना है, ये बहुत ही ज़रूरी है, इस पर आपको मैसेज वगैरह मिलते हैं। नीचे आपको एक क्रेप्चा कोड डाल के सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपके सामने इस तरीके का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पर आपको दिखाया गया है कि आपके रजिस्टर आईडी और पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पर भेज दिया गया है। अब इसे आप यहाँ से ओके करेंगे और आईडी पासवर्ड जो आया है मैसेज वो यहाँ पे डाल के सबमिट करेंगे। अब आप यहाँ पे पासवर्ड को सेव कर लें और यहाँ से आप इस नए विद्युत कनेक्शन पे लिखा हुआ है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको ये ऑप्शन दिखाएगा अप्लाई ऑनलाइन, इस पर आप क्लिक करेंगे। आपके सामने पूरा पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आप डोमेस्टिक अगर घरेलू लेना चाहते हैं, अगर दुकान के लिए तो कमर्शियल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप ऐसे रहने दें, इसे छोड़ दें। और यहाँ से आपको एक राशन कार्ड आपके पास बीपीएल है तो आप एस करेंगे, अगर नहीं है तो आप नो करेंगे। अगर एस करेंगे तो आपको यहाँ से अपलोड करना पड़ेगा, तो हमारे पास नहीं है, हम नो करते हैं। यहाँ से आपको एक अपना जनपद जो भी है ज़िला वो सेलेक्ट करेंगे। उसके नीचे आपको खंड डिवीज़न जहाँ से भी लाइट आ रही है वो सेलेक्ट कर लेंगे। उसके नीचे आपको यहाँ पे किलोवाट का ऑप्शन मिल रहा है कि आप कितने किलोवाट का लेना चाहते हैं। हम घरेलू कनेक्शन लेंगे एक किलोवाट का, तो यहाँ पे एक डाल देते हैं। उसके नीचे आपको यहाँ पर मेल फीमेल सेलेक्ट करें और यहाँ से शादी हो गई या नहीं, मैरिज या अनमैरिड, तो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। और उसके आगे पिता या पति का नाम जो भी आप आवेदन में डाल रहे हैं डाल दें। उसके आगे माता का नाम, फिर यहाँ से एक वैकल्पिक मोबाइल नंबर दूसरा कोई हो तो डाल दें। इसके आगे आप व्यवसाय डालेंगे और फिर नीचे आप मकान नंबर और उनकी कॉलोनी पूरा पता डालना है जो सेम फार्म में होता है। ये तो आप नॉर्मली डाल ही लेंगे। इसके आगे जो मेन ज़रूरी चीज़ है वो हम आपको बता देते हैं।
अगर आपका पता ऊपर ऑफिस और रेजिडेंस एक ही है तो आप यहाँ पे चेक कर देंगे, चेक बॉक्स पे ओके करेंगे क्लिक, तो नीचे जो भी आपने ऊपर पता डाला है वो नीचे ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। अब आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको वर्ग फुट डालना है, कितना लंबा चौड़ा आपका मकान है, और यहाँ पर आपको जहाँ से पावर हाउस है नज़दीक वो डालेंगे। यहाँ पर आपको एक पिन कार्ड का नंबर डालना है, अगर है तो आप डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो आप छोड़ भी सकते हैं। नीचे आपको तीन डॉक्यूमेंट अपलोड करने रहते हैं। सबसे पहला डॉक्यूमेंट आपको मकान से रिलेटेड अपलोड करना है, जहाँ पर भी आप कनेक्शन लेना चाहते हैं वो जगह आपकी खुद की है तो मकान के कागज़, अगर किराए पे है तो किरायानामा यहाँ पे अपलोड करना रहता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारे खुद का मकान है तो मकान के कागज़ मेरे को यहाँ पे टैक्स रसीद मिल रही है, मकान टैक्स, तो इस पर क्लिक करेंगे। दूसरा डॉक्यूमेंट आप पहचान के तौर पे लगा सकते हैं, Aadhaar card, ration card, voter card, कुछ भी लगाएंगे। हम यहाँ पे आधार कार्ड लगा रहे हैं। तीसरे फार्म का नाम है व्यक्तिगत बंध पत्र, जो कि आपको यहीं से मिलने वाला है। ये देखो क्लिक here लिखा हुआ है, नीचे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और डाउनलोड कर लेंगे। ये हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया रहता है, एक कोई भी आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। नाम पता और यहाँ पे कितना लोड चलाएंगे वो सब लिख के यहाँ से अपलोड करेंगे इसे। नीचे आपको I agree पे टिक करेंगे और यहाँ से फिर सबमिट पे क्लिक करेंगे। आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है, पहला चरण आपका कंप्लीट हो चुका है। अब आपको आठ चरण में कंप्लीट करना है। सबसे ज़्यादा लंबा पहला ही चरण था, अब आपको जो आठों चरण आगे दिखाए जा रहे हैं बहुत ही छोटे-छोटे हैं, बहुत ही आसानी से हो जाएंगे। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर दिया रहता है। अब नीचे आप यहाँ से नेक्स्ट करेंगे अगले चरण पर पहुँचने के लिए। अब हम दूसरे चरण पे आ गए हैं, बहुत ही छोटा सा चरण है। यहाँ पर आपको ग्यारह रुपये का पेमेंट करना रहता है। तो चलिए हम जल्दी जल्दी से पेमेंट कर लेते हैं। नीचे आपको यहाँ पे जीएसटी नंबर हो तो डाल दें, छोड़ दें। यहाँ पर आपको सात दिन दिए रहते हैं, यहाँ पर आप तीन दिन सेलेक्ट करेंगे अपनी मर्जी मुताबिक। ये बिजली विभाग वाले जांच के लिए अपनी फॉर्मेलिटी के लिए डालना पड़ता है, इसे आप यहाँ से तीन दिन सेलेक्ट करेंगे। और नीचे आपको click here to I agree और फिर प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। आपके सामने इस तरीके का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पर आपको ग्यारह रुपये का किसी भी माध्यम से पेमेंट कर देंगे। तीन दिनों के बाद आप फिर से आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करेंगे। अब आपको यहाँ पे प्रोसेस जो दिखाया गया है इस पर ग्रीन ग्रीन बटन, इस पर क्लिक करना रहता है और यहाँ पे प्रोसेस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको तीसरे चरण पर पहुँच चुके हैं आप। यहाँ पर सत्रह सौ निन्यानवे रुपये का एक और पेमेंट करना है आपको। और बिजली विभाग वालों ने क्या रिपोर्ट लगाई है वो यहाँ पर आप क्लिक करके व्यू जो लिखा हुआ है देखें, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो दिखाई देगा। चलिए हम देख लेते हैं। ये देखिए बिजली विभाग वालों ने टी एफ आर करके ये लगाया हुआ है कि खंभा से कितनी क्या दूरी है अपने हिसाब से। अब हमें जाना है बैक और सत्रह सौ निन्यानवे रुपये का एक और पेमेंट करना है। यहाँ से प्रोसीड पे क्लिक करेंगे।
और फिर यहाँ से थोड़ा और नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको ग्रीन ग्रीन बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा सबसे नीचे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे आप पाँचवें चरण पे पहुँच जाएंगे और यहाँ से सत्रह सौ निन्यानवे रुपये का एक और पेमेंट यहीं पे करना है, दूसरा पेमेंट। पहले आपने ग्यारह रुपये का पेमेंट किया था, आप सत्रह सौ निन्यानवे रुपये का। नीचे आपको यहाँ से I agree proceed करना है और क्लिक here यहाँ से सबमिट करेंगे। जैसे हम प्रोसीड करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ से आप सत्रह सौ निन्यानवे रुपये का पेमेंट कर सकते हैं। तो जिस भी माध्यम से आप करना चाहें, हम तो एटीएम कार्ड के माध्यम से पेमेंट करेंगे। तो जल्दी जल्दी से हम नंबर यहाँ पे डाल लेते हैं। पेमेंट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। आप सिक्स नंबर पे पहुँच जाएंगे, छठे नंबर पे। अनापत्ति प्रमाण पत्र यहाँ से मकान टैक्स या किरायानामा यहाँ से आप अपलोड एक फिर से करेंगे और यहाँ से आप नीचे तीन दिन सेलेक्ट करेंगे मीटर लगाने के लिए। उसके बाद नीचे आप यहाँ से प्रोसीड करेंगे।
थोड़ा सा प्रोसेस होगा और आपके सामने इस तरीके का मैसेज आएगा कि आपका सफलतापूर्वक जो आपने काम किया हो गया है। अब आपको तीन चार दिन इंतजार करना है, बिजली विभाग वाले आएंगे आपके घर पे मीटर लगा के चले जाएंगे। उसके दो तीन दिन के बाद आपको आठवां चरण पूरा कंप्लीट हो जाएगा, प्रमाण पत्र डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। चार दिनों के बाद फिर से आप वहीं वापस जाएंगे, आईडी और पासवर्ड और नीचे कैप्चा कोड डाल के सबमिट करेंगे। यहाँ से आप प्रोसेस करेंगे और यहाँ पर आपको एक प्रोसेस का ऑप्शन एक और मिलेगा, यहाँ से फिर से प्रोसेस करेंगे। आप देखेंगे कि आठों चरण आपके कंप्लीट हो चुके हैं, कंप्लीट। अब यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे स्क्रॉल करते जाना है, बिल्कुल लास्ट में पहुँच जाना है। यहाँ से आपको प्रमाण पत्र डाउनलोड करने का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने सेव का ऑप्शन आएगा, तो सेव कर लें। एक आपको बिजली रसीद हाइडिल।